हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं PKSiddhant स्वागत करता हूं आपका अपने channel CSIR and JAM chemistry by siddhant पे। डियर फ्रेंड्स, <clears throat> आज जो है जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आज हम बात करने वाले कि एग्जाम के जो तीन घंटे होते हैं उस तीन घंटे में आप किस तरह परफॉर्म कीजिए कि आप जब वहाँ से बाहर निकलिए तो अपना रिजल्ट बाहर लेके निकलिए। ठीक है, आज मैं आपको बताऊंगा मेरे महान गुरु हनुमान प्रसाद गुप्ता, शायद आप लोग भी जानते होंगे उनका नाम, तो उनके द्वारा सिखाई गई एक ट्रिक जिसने मतलब मेरी लाइफ बदल दी, जिसने मेरी नहीं मेरे जैसे कई स्टूडेंट्स की लाइफ बदल दी। डियर स्टूडेंट्स, आप जानते हैं कि मैंने आपको बता रखा है या इस बारे में आप खुद भी जानते हैं कि अगर एग्जाम में अगर साढ़े तीन सौ चार सौ के आसपास जे आर एफ होते हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि साढ़े तीन सौ चार सौ लोग ही जो थे वो आपको डिजर्विंग थे। डिजर्विंग लोगों के नंबर तीन से चार हज़ार होता है, जिसमें से छंट कर जो होते हैं आपको तीन साढ़े तीन से चार सौ लोगों के बीच निकल कर रिजल्ट लेकर आते हैं। बाकी लोग छंट जाते हैं, डिजर्विंग होने के बावजूद भी, अच्छा जानने के बावजूद भी एक मार्क्स आधे मार्क्स के कारण वो छंट जाते हैं। कुछ ऐसी मिस्टेक्स हो जाती है जिससे कि उनका रिजल्ट नहीं हो पाता है। तो डियर स्टूडेंट, आज हम इन्हीं के ऊपर बात करेंगे। छोटा सा वीडियो होगा, पूरा देखिएगा। आपको एक एक बातें बताऊंगा कि वो कौन-कौन सी सावधानियां जो आपको बरतनी एग्जाम के बीच में, कौन सी मिस्टेक है जो नहीं करनी है और क्या है जो कि आपको एग्जाम में आपको डेफिनेटली श्योर सर्टेन करना है जिससे आपका रिजल्ट आपका बेहतर हो सके। डियर स्टूडेंट, इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप सभी मेरे ऐप को इंस्टॉल कीजिए, Chemistry By siddhant। ठीक है, मैं एग्जाम के बाद जो होगा मैं वन वीक के लिए अपनी फ़ीस को काफ़ी कम करने वाला हूँ। ठीक है, तो जिन जिन लोगों ने भी नहीं लिया है वो नए सेशन के लिए आप हमारा जो ऐप है वो आपको वन वीक के लिए जो है आपको ये जो हमारा ऐप है वो वन आपको दिसंबर से लेके सेवन दिसंबर, ठीक है, फर्स्ट दिसंबर से लेके सेवन दिसंबर तक जो है हमारा ऑफ़र चालू होगा, जिसमें कि हम आपको बताएंगे, मतलब बताएंगे कि हम आपको जो है ऑफ़र के थ्रू हम आपको CSIR से लेके GATE और IIT-JAM का जो syllabus है वो बहुत कम प्राइस में देंगे। हम आपको ये प्राइस जो होगा काफ़ी कम हो जाएगी, काफ़ी लो हो जाएगी प्राइस, आप उसमें चेक कीजिएगा। तो आप सबसे पहले ऐप को डाउनलोड कीजिए, आप एंड्रॉयड playstore पर जाइए, डाउनलोड कीजिए Chemistry By siddhant। आप देखेंगे वहाँ सारी फैकल्टीज़ के जो है वीडियो जो है वहाँ पर आपको बहुत अच्छे से लेके सारी फैकल्टीज़ के वीडियो मैंने वहाँ पर प्रोवाइड कर रखे हैं। पूरा CSIR का syllabus कंप्लीट कर रखा है, ठीक है, ऑलमोस्ट syllabus कंप्लीट करा है, जो नहीं हुआ वो हो जाएंगे दस बारह दिन के अंदर। तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले जो है आप इस ऐप को डाउनलोड कीजिए, Chemistry by siddhant, Android playstore पे जाके आप उसको देखिए, ठीक है, परचेज कीजिए, हमारे साथ जुड़िए। हमारी फैकल्टी जो आपके लिए रेगुलर वर्क कर रही है उसके साथ जुड़िए, जो हमारी बेस्ट फैकल्टीज हैं, कुमार मन्नू सर जो इंडिया की टॉप फाइव फैकल्टी में आती हैं उनसे जुड़िए। मैं PKSiddhant, आप तो मुझे जानते हैं, विभव शुक्ला सर जो फिजिकल CHEMISTRY के बहुत बड़े जो है फैकल्टी हैं वो। इसके अलावा आरती मैम है, ठीक है, इसके अलावा आपको चेतना मैम है, शमशाद अली सर हैं, अनुष्का सिंह मैम है, और एप्टीट्यूड के लिए जो है हम लोगों ने सौरभ झा सर को भी हायर कर रखा है। तो हमारी जो टीम है वो बहुत ज़बरदस्त टीम है, आपके साथ हम बहुत अच्छा वर्क करेंगे। खैर डियर स्टूडेंट, अब बात बारी इस बात की नहीं है, अब हम बात करते हैं इस बारे में कि आपको एग्जाम के लिए कौन से पैटर्न को फॉलो करना है ताकि आपका एग्जाम में जो आपका रिजल्ट है वो श्योर सर्टेन आपका हो सके। देखिए डियर स्टूडेंट, सॉरी अगर मैंने आपका टाइम वेस्ट किया, इसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी, मैंने आपका टाइम वेस्ट नहीं किया, बस कुछ बातें थी जो आपको बताना था। सबसे पहले तो आप इस बात को नोट करेंगे कि एग्जाम में जाकर, ठीक है, आप जब एग्जाम के हॉल के अंदर बैठें, ठीक है, तो आप Exam Hall में बैठने के बाद क्या होता है कि जो आपका एडमिट कार्ड होता है, ठीक है, एडमिट कार्ड के पीछे जो खाली स्पेस होता है, ठीक है, एडमिट कार्ड के पीछे जो खाली स्पेस होता है उसमें आपने क्या कीजिए, कुछ चीज़ें लिख लीजिए, ठीक है। अब क्या चीज़ें लिखिएगा, जैसे जो चीज़ें इंपॉर्टेंट तरीके से आती है, जैसे कि क्लोजोनिडो को लेके जो ओएमसी का कॉन्सेप्ट, उसमें से एक क्वेश्चन रहता है। अब क्लोजोनिडो का कॉन्सेप्ट आप वहाँ पर एक बार नोट कर लीजिए थोड़ा सा। उसके बाद आप जो एफ ब्लॉक का होता है ना, लेंथेनाइट एक्टिनाइट, उनका ऑक्सीडेशन स्टेट का जो पैरेलल सीरीज है वो आप नोट कर लीजिए। इसके अलावा जो है केमिकल काइनेटिक्स से कुछ फॉर्मूलाज हैं उसको आप नोट कर लीजिए। कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY का कुछ सीक्वेंस है, कुछ ऑर्डर है, ठीक है, तो वो ऑर्डर जो है आप उसको जो आपके दिमाग में आते जा रहा है, क्योंकि आपके पास एडमिट कार्ड लेकर आप जब Exam Hall के अंदर होंगे तो आपके पास आधे घंटे का टाइम होगा। उस आधे घंटे में आप एडमिट कार्ड के पीछे बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हैं। क्योंकि आप वहाँ लिख रहे हैं वो कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा है, इसलिए आपको कोई ये ब्लेम नहीं करेगा कि आप बाहर से लिख के आए हैं। आप Exam Hall के अंदर ही लिख रहे हैं, इसलिए आपको कोई परेशान करने वाला नहीं होगा वहाँ पर, ठीक है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज है, दस बीस रिएजेंट हैं जिनके आपको ये बार बार भूल जा रहे हैं, उसको तुरंत तुरंत क्या कीजिए, उस रिएजेंट का यूज लिख लीजिए। मतलब आप एडमिट कार्ड के पीछे वाले पेज को भर लीजिए, ठीक है। क्योंकि आप कैमरे में आपने नोट किया है इसलिए कोई आपको ब्लेम नहीं कर सकता है कि आपने जो है आप बाहर से लिख के लेके आए, इसके लिए आप श्योर सर्टेन रहिए। तो पहले तो ये ड्यूटी थी कि Exam Hall के अंदर आप जब बैठेंगे, क्योंकि कोरोना टाइम चल रहा है तो आप Exam Hall में पहले ही बैठेंगे, तो ये वाला काम आपको पहले कर लेना है। दूसरा जो वर्क है वो ये कि जब आपके पेपर जब आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले हों तो सारे लोग गलती यही कर जाते हैं। वो गलती क्या करते हैं कि बस वो बनाना स्टार्ट कर देते हैं। अरे भैया नहीं नहीं नहीं, रुकिए, पाँच मिनट का टाइम दीजिए, पाँच से दस मिनट, तीन घंटे का टाइम होता है, तीन घंटे का टाइम इनफ होता है, ठीक है। लोग गलती क्या करते हैं आप ये समझिए, लोग गलती क्या करते हैं, तरफ से बनाना स्टार्ट कर देते हैं। अब जब वो बनाना स्टार्ट करेंगे तो कुछ अच्छे प्रॉब्लम आएंगे तुरंत हो जाएंगे, कुछ डिफिकल्ट प्रॉब्लम आएंगे उसमें वो दिमाग लगाना शुरू कर देंगे। और पता है क्या होगा, इससे ये होगा कि वो जो एक सीक्वेंस से चल रहे हैं तो अंतिम आते आते उनके पास क्या होगा कि वो लगभग लगभग आधे से ज़्यादा क्वेश्चन करते करते उनका जो है ना दो घंटे ज़्यादा टाइम बीत जाना है। अब आधे क्वेश्चन पड़े हुए हैं और टाइम उनके पास एक घंटे का है, जिसके कारण कि पीछे वाले जो ईजी क्वेश्चन है उस क्वेश्चन पे भी वो अप्रोच नहीं ले पा रहे हैं। इसलिए ये गलती कभी मत कीजिए, पहले पाँच से सात मिनट का टाइम दीजिए, ठीक है, पहले पाँच से सात मिनट का टाइम दीजिए। और पाँच से सात मिनट का टाइम देखिए, पहले एक बार सारे क्वेश्चन को बार आप एक बार प्रीव्यू देख लीजिए। आपके पास आपके पास एक पेज होगा, पेन होगा, वो सब रहेगा, उसके लिए प्रॉब्लम नहीं है। आप क्वेश्चन नंबर नोट करते जाइए, ये वाला आपको करना है, ये बढ़े, ठीक है, ये नोट करते जाना है, ये नोट करते जाना है। आपको कौन कौन सा नोट करना है, ये एक सीक्वेंस में आपको लिखने में आपको दो मिनट का टाइम लगेगा, दो मिनट।
दो मिनट के अंदर आप प्रीव्यू देख लेंगे कि भाई ये इस टॉपिक का हम करेंगे, ये इस टॉपिक का अभी ये टॉपिक मेरा तैयार नहीं नहीं करेंगे। इससे क्या हो जाएगा बच्चे लोग, जैसे कि आपको पता है कि पेपर ए में बीस क्वेश्चन होते हैं, पेपर बी में चालीस क्वेश्चन होते हैं, पेपर सी में साठ क्वेश्चन होते हैं। बीस में से आपको पंद्रह करने हैं, चालीस में से आपको पैंतीस करने हैं और साठ में से आपको पच्चीस करने हैं। आपको एक व्यू मिल जाएगा, ठीक है। देखो पेपर बी में ज़्यादा ऑप्शन तो आजकल नहीं दे रहा है, ज़्यादा ऑप्शन पेपर बी में पहले की तरफ नहीं दिया जा रहा है, लेकिन पेपर सी में आपको अच्छा खासा ऑप्शन होता है। तो आप एक बार जब व्यू मारेंगे, ठीक है, इस, इसको छोड़ दीजिए, इसके, इसके लिए मैं आपको अलग तरीका बताऊंगा, इसके लिए मैं आपको अलग तरीका बताऊंगा, इसको छोड़ दीजिए। अभी इसके बाद मैं जो वीडियो बनाऊंगा इसके लिए अलग वीडियो बनाऊंगा। इसको और इसको एक बार सरसरी निगाहों से देख लीजिए, आपको दो मिनट का टाइम लगेगा इन सौ क्वेश्चन को देखने में, या ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट का टाइम लगेगा, जिसमें आप ये पहचान सकिए कि इस चालीस में से कौन से वो बीस पच्चीस क्वेश्चन हैं जो आप एक झटके में एक बार में कर लोगे, इस साठ में से कौन से वो पंद्रह से बीस क्वेश्चन हैं जो कि आप करते चले जाओगे। अपने पेपर में नोट कर रखा है, पाँच मिनट के बाद आपके पास एक पेज पे वो वो क्वेश्चन है जिसको आपको पता है और आप कर सकते हो, मतलब उन टॉपिक से है जो टॉपिक आपके रिवाइज किए हुए पढ़े हुए हैं। बस अब शुरू हो जाओ, अब एक तरफ से इस पेपर को फॉलो करते जाओ और वो क्वेश्चन बनाते जाओ। क्या करना है, हमें इन क्वेश्चन को फॉलो, इन जो क्वेश्चन को हम लोगों ने नोटबुक में हमने पेज पे हमने आपको नोट कर रखा है उनको फॉलो करना स्टार्ट कर देना है। अब समझिए बात को। तीसरा पॉइंट यहाँ क्या आता है, तीसरी बात यहाँ ये है कि जैसे आपने क्वेश्चन को करना स्टार्ट किया, आपके पास रफ पेज होने बहुत जरूरी है, वो आपको प्रोवाइड करेगा, नहीं भी करेगा तो एडमिट कार्ड दो पेज का होता है, एक पेज में आप जगह बचा के रखिएगा, ठीक है, रफ करने के लिए नहीं, जो मैं बता रहा हूँ उसके लिए। आपने क्या किया डियर स्टूडेंट्स, आपने क्या किया, क्वेश्चन आपने नोट किया, जैसे कि ये एक नंबर है, दो नंबर है, तीन नंबर है, या छोड़ो ना बीस नंबर के बाद आपके पास इक्कीस, बाईस, तेईस, ठीक है, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, इस टाइप से आपके पास क्वेश्चन दिए हुए हैं। अब जब इस टाइप से क्वेश्चन आपके पास दिए हुए हैं तो आपने इक्कीस नंबर क्वेश्चन किया, हो गया, चलो टिक मार के आगे बढ़ गए। अब क्या करो, पेज पे इक्कीस को कट कर दो, मतलब अब आप उसको नहीं देखना। देखिए ऑनलाइन को ऑफलाइन के साथ मिलाना चाहिए, ठीक है, जिस तरह से हम रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन को इरिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन के साथ मिलाते हैं, उसी तरह से ऑनलाइन एग्जाम को ऑफलाइन के साथ मिलाइए। आपका इक्कीस नंबर हो गया, इक्कीस नंबर को कॉपी पे काट दीजिए, मतलब इक्कीस नंबर पे आपको दोबारा देखना भी नहीं है। अब बाईस हो गया, बाईस को कट कीजिए। तेईस नहीं हुआ, तेईस नहीं हुआ, तेईस में भी कुछ मत कीजिए। तेईस कितना हुआ तो सर ये ना सर ये क्वेश्चन नाइन्टी परसेंट हम कंफर्म है सर कि ये हो जाएगा सर, टेन परसेंट कन्फ्यूजन, बोले यहाँ लिखो नाइन्टी परसेंट, तेईस नंबर के साथ नाइन्टी परसेंट लिखो। आपको क्या करना है, इसी बीच जो आपके पास रफ पेज मिला था उस पर आपको सारे क्वेश्चन लिख लेने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यहाँ से लेके आपको जितना क्वेश्चन है आपको वहाँ तक आपको लिख लेना है। पहले क्या होता था बच्चे लोग, पहले क्या होता था कि एक मतलब बुकलेट मिल जाती थी, जब बुकलेट मिल जाती थी तो लोगों को पता होता था कि भाई किसको करना है किसको नहीं करना, टिक लगा के घुमा गोल घेर के छोड़ देते थे। आजकल आपको बुकलेट मिलती नहीं है, आजकल तो सारा ऑनलाइन हो गया है। तो आप एक पेज को ही बुकलेट बना दो, उस पर सारे क्वेश्चन का नंबर दो, one two three four five six seven eight, वो करने से आपको कोई नहीं रोकेगा। आप लिख लो, जैसे आपको लगा कि सर तेईस नंबर क्वेश्चन में प्रॉब्लम है नाइन्टी परसेंट, यहाँ जो तेईस नंबर लिखा हुआ है इसके बगल में लिख दो नाइन्टी परसेंट।
इससे बगल में 24 है, 25 है, ठीक है, आपने 24 कर लिया, 25 कर लिया, काटो इसको, मतलब ध्यान नहीं देना इसके ऊपर, कंफर्म हो आप। फिर 26 में आए, 26 नंबर क्वेश्चन जैसे बनाने लगे, यार लगा सर यहाँ पर ना सर ये क्वेश्चन है 50-50, हमने ठीक है लिखो 50%, ध्यान दीजिए, मैंने बोला लिखो 50%, टेंशन मत लो, बोले ठीक है आगे बढ़ो। जब फिर 27 बनाया, 28 बनाया, बनते गया काटते गए, 29 बनाया बन गया, 30 बन गया काटते गए, फिर आपको क्या हुआ 31 में जैसे आए, 31 लगा सर ये ना सर हमने कहीं सुना है सर, ठीक है ये क्वेश्चन का मुझे इतना याद नहीं है लेकिन थोड़ा सा याद है। हमने कितना परसेंट श्योर हो सर? ज़्यादा नहीं सर, 30% श्योर है, मतलब छोड़ दो इसको, मतलब इसको भी 30% लिख के छोड़ दो। फिर पता चला इसी तरह से 32 मान लो 35, ये मान लो कि 50, 51, 52, 53 नंबर, 54, ठीक है 55, ये सब आपको लिखते गए। अब क्या हो गया कि भाई हमारा ये क्वेश्चन हो गया, ये क्वेश्चन हो गया, ये क्वेश्चन में अटक गए सर, ये 90% श्योर है इस क्वेश्चन में, ठीक है छोड़ दो सर, ये हो गया सर, ये हो गया सर, इस क्वेश्चन में सर ना हम 50% श्योर हैं, ठीक है भाई छोड़ दो सर, ये हो गया, ये सर इसमें नहीं हो रहा है, इसमें ना सर हम 40% श्योर हैं, हमने ठीक है भाई सर। और क्वेश्चन है सर, ये देखो ना सर 71 है, 72 है, 73 है, 74 है, 75 है, 76 है सर, ये भी हो गया सर, ये हो गया सर, इसमें अटक रहा है सर। हम बोले कितना श्योर है सर? ये ना 50% ज़्यादा है सर, 60%। हम बोले ठीक है वेरी गुड, 74 हो गया काटो, 75 हो गया काटो, 76 में क्या हुआ सर, 76 में 50-50, हम बोले ठीक है भाई हो गया। अब इस तरह से आपने 1 से लेके जो 120 क्वेश्चन, 20 आपको ए, 40 आपका बी, 60 सी, आपने 120 क्वेश्चन एक बार आपने पूरा रिव्यू यहाँ से वहाँ तक मार लिया। अब जब आपके पास यहाँ से रिव्यू आपने मार लिया तो पता चला कि आपके पास जो है पेपर बी में आपको 15 क्वेश्चन थे जो श्योर सर्टेन आपके सही हो रहे हैं। पेपर बी में, बी में आप उस 15 क्वेश्चन को काट चुके हैं, ये जो पेज है इस पेज को 15 क्वेश्चन को काट देना है। उसके बाद आपको जो है जब उसके बाद जो सेकंड वाला पेपर है पेपर सी, उसमें जो 60 क्वेश्चन थे, 60 क्वेश्चन में वहाँ भी आप 15 क्वेश्चन को आप श्योर सर्टेन लगा चुके हैं कि सर यहाँ भी 15 श्योर है, यहाँ भी 15 श्योर है, ठीक है। हमने वेरी गुड। टाइम कितना लगा सर? लगभग सवा घंटा से डेढ़ घंटा हमारा लग चुका है। हमने टाइम कितना बचा है सर? अभी डेढ़ घंटा टाइम बचा है हमारा। बोले वेरी गुड, यही आपको स्ट्रेटजी है। अब वापस से आओ, अब वापस से ढूंढने की कोशिश करो उन क्वेश्चन को जिनमें आपने 90% लगाया है। अब पहला काम देखो होता क्या है ना, एक चीज़ आप समझो, कभी कभी अगर आपने ऐसा किया होगा कि रात में मान लो आप मैथमेटिक्स का क्वेश्चन बना रहे हो, ठीक है, अब मैथमेटिक्स का क्वेश्चन बना रहे हो, क्वेश्चन बनाते बनाते क्या हुआ कि आपको जो है नहीं बन रहा है। कई बार ऐसा हुआ है, मेरे साथ भी कई बार ऐसा हुआ कि मान लो क्वेश्चन बना रहे हैं और नहीं बन रहा है, तो हम क्या करते हैं, हम सो जाते हैं। और जब सुबह उठते हैं तो अचानक से वो चीज़ हमें क्या हो जाती है, याद आ जाती है। देखिए होता है क्या, जो ब्रेन का काम होता है वो इस तरह होता है ना कि ब्रेन पजल हो जाता है कभी कभी, जब एक साथ ढेर सारे क्वेश्चंस आ जाते हैं, ढेर सारे कॉन्सेप्ट आ जाते हैं, तो उसको पजल हो जाता है, तो उसको थोड़ा सा रिलैक्स होने दीजिए, ठीक है, थोड़ा सा रिलैक्स होने दीजिए। मैं आपको एक बात बताता हूँ, एक बार मैं हरिद्वार गया था तो वहाँ पर एक पहाड़ था, ठीक है, जिसपे कि वो रोलिंग लगा हुआ था, जिसपे मतलब वो जो नहीं होते हैं जिसपे बैठ के लोग चले जाते हैं, स्लेज टाइप का, तो वो सब लोग चले गए ऊपर में। मैं ना, मैंने सोचा मैं पैदल चढ़ जाऊँगा, तो मैं क्या हुआ, मैं गोल गोल घूम के दौड़ दौड़ के चढ़ने लगा।
एक जगह शॉर्टकट मारने के लिए क्या किया मैंने, दो रास्ते जो होते हैं जैसे पहाड़ के बीच में गोल गोल, तो दो रास्ते बीच में डायरेक्टली मैं चढ़ गया। तो चढ़ गया तो मैं ऊपर जाके फंस गया अब, ठीक है। अब इतनी ऊपर में फंसा हुआ था कि मेरे हाथ पैर भी जवाब दे रहे थे, मैं ऊपर ही बॉडी को नहीं खींच पा रहा था, और नीचे उतरने का सवाल नहीं कि नीचे उतरता तो फिसल के मैं सीधे गड्ढे में गिर जाता, खाई में। तो मुझे लगा अब करूँगा क्या, लगा कि आज तो काम खत्म है, आज तो गया मैं। तो मैंने क्या किया ना, मैंने बस अपनी बॉडी को छोड़ दिया, थोड़ा सा बॉडी को बस टिका दिया, ठीक है, जो मिट्टी थी, जो जड़ वगैरह जो मैंने पकड़ रखे थे उसे टिका दिया बॉडी को, और पाँच मिनट तक मैंने इसे रेस्ट कर लिया। थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक जो मेरे मसल थे उनमें फिर से पावर आ गई और मैंने बॉडी को फिर से क्या किया, खींच लिया। ये रियल है, इसमें कुछ फेक नहीं है। तो यही होता है, ऐसे ही हमारा जो दिमाग होता है ना, उसको वो पजल हो जाता है कभी-कभी, उसकी पावर सीज हो जाती है, उसको थोड़ा सा टाइम दीजिए, ठीक है, दस मिनट पंद्रह मिनट टाइम देने का मतलब क्या है कि जो क्वेश्चन नहीं बन रहा है उस पर उस पर दिमाग मत लगाइए, आगे बढ़ जाइए। क्योंकि एक डेढ़ घंटे के अंदर जब आप पच्चीस तीस पैंतीस क्वेश्चन करके जब वापस लौटेंगे तब तक आपके दिमाग की जो गुत्थी होगी ना वो थोड़ी सुलझ गई होगी, तो वो क्वेश्चन आपसे फिर से बनने लगेंगे। आपने ये जो मैथ वाला मैंने एग्जांपल दिया, रात में सो जाते हैं सुबह बन के वो मैथमेटिक्स बनने लगता था, याद कीजिए ना टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ का टाइम यही तो होता था। तो यही चीज़ यहाँ भी है। अब क्या करो, साढ़े नाइन्टी परसेंट वाले को सॉल्व करो, ठीक है, साढ़े नाइन्टी परसेंट वाले को सॉल्व करोगे, अगर नाइन्टी परसेंट वाले आपने दस क्वेश्चन को लगा रखा था, तो दस क्वेश्चन में से आपके आठ क्वेश्चन नाइन्टी परसेंट वाले सही हो जाएंगे, ठीक है। चलो दो नहीं हुआ, फिर छोड़ दो उसको, उसको अभी भी नाइन्टी परसेंट लगा के ही छोड़ो, आठ हो गए, आठ को फटाफट फटाफट क्या कर लो, पॉइंट कर दो, और आठ को यहाँ से और काट दो, ठीक है। जिन जिन में आपने नाइन्टी परसेंट लगा रखा था उनको भी आप क्या कर दो, उनको भी आप कट कर दो यहाँ से, जो जो आपने नाइन्टी परसेंट लगा रखा था उनको भी क्या कर दो, अब यहाँ से कट कर दो, जिन जिन में आपने नाइन्टी परसेंट लगा रखा था। अब बारी आती है नाइन्टी परसेंट से नीचे वाला, मान लो कोई एट्टी परसेंट क्वेश्चन है, एट्टी परसेंट सेवेंटी परसेंट, अब एट्टी परसेंट और सेवेंटी परसेंट वाले आपने दस क्वेश्चन छोड़ रखे हैं, अब उन पर दिमाग लगाओ, तब तक आपका दिमाग ना बिल्कुल स्ट्रांग में आ गया है, ठीक है। देखते हो जब सचिन या कोई भी क्रिकेट खेलते हो तो फर्स्ट बॉल में क्या होता है, फर्स्ट बॉल सेकंड बॉल दिखता ही नहीं है, लेकिन अगर बीस पच्चीस बॉल खेल जाओ तो उसके बाद क्या होता है, वो बॉल ना क्लियर दिखने लगता है कि वो बॉल कहाँ टप्पा खा रहा है, कहाँ आ रहा है, वो बॉल क्लियर दिखने लगता है। देखते हो जब कोई बड़ा खिलाड़ी वो तीस पैंतीस रन बना ले, उसके बाद फिर वो टिक जाता है, भले वो सेंचुरी से पहले आउट हो जाए, नर्वस नाइन्टी हो जाए, लेकिन उसके बाद वो क्या होता है, टिकना स्टार्ट हो जाता है। यही चीज़ हमारे दिमाग के साथ है। तो आप क्या करो, अब सेवेंटी एट्टी परसेंट वाले क्वेश्चन पे अटेम्प्ट करो। अब आपका दिमाग पूरे फॉर्म में आ चुका है, एक घंटे बाद जो होता है ना इंजन गर्म हो गया है, तो दिमाग का इंजन अब काम करना शुरू कर चुका है। तो अब उन क्वेश्चन को कर लो। उस क्वेश्चन सेवेंटी परसेंट वाले क्वेश्चन में होता है कि दस में से आपके छः बन जाए, बनेंगे ही बनेंगे, छः बन गए। अब चूंकि आपके पास टाइम भी है, ठीक है, अब छः बन गए। अब आपने क्या किया कि इस तरह इसको, इसको भी आपने ऐड कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद फिर क्या हुआ कि फिर आपके पास अब टाइम कितना बचा है भाई, तो आपका टाइम सवा दो घंटा हो चुका है, ठीक है, सवा दो घंटा आपके पास हो चुका है, टाइम आपके पास फोर्टी फाइव मिनट का बचा है। आपको जो है अपना एक स्कोर जो है अपना देख के चलना है। मैंने आपको पेपर ए के लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि पेपर ए कैसे सॉल्व करना है, पेपर ए का ट्रिक क्या होना चाहिए वो मैं आपको बताऊंगा। पेपर बी और पेपर सी की बात करें, मैं पेपर बी और पेपर सी से ही Qualify करने की बात कर रहा हूँ। तो पेपर बी में आपके पास हम्म हम्म पेपर बी में आपके पास मान लीजिए पेपर बी में आपके 40 क्वेश्चन थे, उस 40 में से आपने क्या किया, पेपर बी से 25 क्वेश्चन आपने सही कर लिए, ठीक है। पेपर बी से आपने कितने क्वेश्चन सही कर लिए, बना लिए, सही की बात नहीं कर रहा हूँ, 25 बनाने के बावजूद हो सकता है कि आपको 4-5 गलत हो जाए, तो मान लो 20 आपने सही किए, 20 आपने करेक्ट किए, 5 रॉन्ग किए आपने, ठीक है। तो 20 से आपको मार्क्स कितने मिलने, 20 से मार्क्स आपको 40 मिलने हैं, 5 से मार्क्स कितने जाने हैं, तो 5 पे आपको मार्क्स जाने हैं 2.5, ठीक है। 20 में मार्क्स आपको 40 मार्क्स मिले, 20 दूनी 40, और कटेंगे कितने मार्क्स, तो वन बाय मतलब वन बाय फोर करके कटेंगे तो 5 का 2.5 कट जाएगा। तो यहाँ से आपको कितने मार्क्स आ गए, तो यहाँ से आपको 37.5 मार्क्स आ गए, ठीक है। आपको पेपर बी में जो है, पेपर जो सी है, पेपर सी में आपके पास 25 क्वेश्चन करने थे। इस तरह से करते हुए आपने टाइम कंप्लीट होने से पहले आपने पेपर सी में मान लो कि पेपर सी में ऑब्वियस बात है, पेपर सी में 25 का 25 तो आपको करना ही है ऑलमोस्ट। हाँ, अगर आपको बिल्कुल श्योरिटी नहीं है तो 25 मत करो, उसे कम करो, गलत करने से कोई फायदा नहीं है, लेकिन हल्का फुल्का तुक्का भी मारना है, ठीक है। आप 25 में से क्या किया, 25 क्वेश्चन आपने बनाया, 25 में से आपको मान लो कि आपके 25 में से अगर आपके 20 सही हुए और 20 सही हुआ और 5 गलत हुआ, तो 20 से आपको मिले कितने, 80, और 5 आपको जो गलत हुआ, ठीक है, जो 5 आपका रॉन्ग हुआ, 5 से आपको मार्क्स कितने कटे, 5, 75। तो 75 और 37.5 जोड़ दो तो जे आर एफ के मार्क्स आपके यहाँ से ऑलमोस्ट आ गए। अगर आप जनरल कैटेगरी हो तो आप जे आर एफ कर जाओगे। और पेपर ए का जो ट्रिक है वो भी मैं आपको बताऊंगा कि पेपर ए को कैसे करना, ताकि वहाँ से भी आप जो है अगर 20 मार्क्स हैं तो 20 मार्क्स के से कम से कम आप जो है वहाँ से 12 से 13 मार्क्स आप 5 मिनट के अंदर आप उठा सकते हो। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूँ कि कम से कम 10 मार्क्स तो आप 5 मिनट के अंदर उठा लोगे। जबकि अगर आप 10 मार्क्स उठाने के लिए आपको प्रॉपर वे में अगर जाओगे तो दस मिनट दस मार्क्स उठाने में कम से कम आपको आधे घंटे का टाइम लगेगा या कम से कम 20 मिनट का टाइम लग जाएगा, लेकिन मैं आपको 5 मिनट का टाइम दूंगा, 5 मिनट में आपको 10 मार्क्स वहाँ से उठा के दिखा दूंगा। तो इस तरह से डियर स्टूडेंट्स, ये जो 3-4 ट्रिक्स थी, ये एक्चुअली मेरी नहीं है, ये हनुमान प्रसाद गुप्ता सर की है, ठीक है। मैं जब भी उनका नाम लेता हूँ तो बहुत आदर से उनका नाम लेता हूँ, क्योंकि आज मेरी स्पेक्ट्रोस्कोपी उन्हीं के कारण बनी है। इनफैक्ट मेरी लाइफ को बनाने में उनका बहुत बड़ा रोल रहा है। तो डियर स्टूडेंट्स, इन तीन चीज़ को यूज़ कीजिए। सबसे पहले एडमिट कार्ड को यूज़ कीजिए, एडमिट कार्ड के खाली पेज को या कोई खाली पेज मिले उसको यूज़ कीजिए। दूसरा है कि जो 5-7 मिनट के अंदर जो है क्वेश्चन को पूरा स्टडी कर लीजिए और उसको नोट डाउन कर लीजिए। इसी में एक और काम करना है कि एडमिट कार्ड में पूरा 1 से लेके 120 लिख देना है, कि इतना नंबर, इतना नंबर तक लिख देना चाहिए कि एग्जाम बनाते वक्त आपको परसेंटेज जोड़ने में आसानी हो। देखिए डियर स्टूडेंट, बिना धागे का अगर पतंग उड़ाएंगे ना तो वो पता नहीं कहाँ जाएगा। अगर ऑनलाइन को, ऑनलाइन एग्जाम को अगर अपनी कॉपी से कनेक्ट नहीं करेंगे, उसको अपने उसके नंबर को, उसके सीक्वेंस और अपने कॉपी के सीक्वेंस से कनेक्ट नहीं करेंगे, नहीं होगा कनेक्ट। एक बात जानिए, बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टूडेंट एग्जाम देने जाते हैं, नहीं Qualify होता है, क्योंकि वो टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाते हैं। और टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पाने के कारण क्या होता है, टाइम बीत जाता है, उनके क्वेश्चन बने ही नहीं होते हैं और वो Qualify नहीं करके डिस्क्वालीफाई कर जाते हैं। आप सोचें ना, आपके अगर मान लीजिए टाइम मैनेजमेंट करने से अगर आपके 10 मार्क्स भी आपके आते हैं एक्स्ट्रा, तो वो 10 मार्क्स आपको कहाँ लेके जाएंगे आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो दूसरा पॉइंट मैंने क्या बताया, 5 से 7 मिनट के अंदर आपको सारे क्वेश्चन के ऊपर रिव्यू देख लेना है। थर्ड वाला क्या बताया मैंने, यही सारा इंपॉर्टेंट बताया कि जो जो बनाते जाइए।
ठीक है, जो नहीं बन रहा उसको अपनी कॉपी पे 90%, 70%, 80%, 50%, 60% करके देते जाइए पहले ना। फिर जब सब सेकेंड थर्ड टर्म में जब आप लौटेंगे तो पहले 90% वाले पे आप ट्रायल मारेंगे, फिर 70 60 वाले पे ट्राई मारेंगे, फिर 50 वाले पे। उम्मीद करते हैं वहीं तक आपका हो जाना, उसके बाद वो नीचे जाने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि इस टेक्निक से आप उन टॉपिक को कवर कर पाएंगे जो टॉपिक आपने ढंग से पढ़ रखे हैं। अब सपोज कि इस, इस टॉपिक में आपको क्वांटम भी है, स्टैट्स भी है, थर्मो भी है, इलेक्ट्रो भी है, ओएमसी भी है, कोऑर्डिनेशन भी है, बायोग्रुप बायो इनऑर्गेनिक भी है, रिएजेंट भी है, नेम रिएक्शन भी, सब है। अब सपोज करो आपने स्टैट्स नहीं पढ़ रखा है, सपोज करो आपने स्टैट्स नहीं पढ़ रहा है, सपोज करो आपने जो है वो थर्मो नहीं पढ़ रखा है, तो आपको क्या होगा, अब आप एक तरफ से करते जाओगे उसको, वो क्वेश्चन भी आपके नज़र में आएंगे, उस क्वेश्चन को भी आपको देखना होगा। इससे बेहतर है उसको पहले ही ख़त्म कर लो कि हमें क्या देखना है क्या नहीं देखना है। आपको पहले ही खुशी मिल जाएगी, यहाँ यहाँ क्वेश्चन है वो मेरे से बन रहा है। अपने दिमाग को एक बार दौड़ा के तो देखो, अपने दिमाग को एक बार दौड़ने दो। एक बार जैसे दिमाग दौड़ जाएगा ना, उसके बाद फिर क्या हो जाएगा, दिमाग रनिंग में आ जाएगा। अब एग्जाम का टाइम कम बचा हुआ है, फटाफट जितने भी टेस्ट पेपर वगैरह हैं जो पुराने हैं उसको पढ़ना लो और आपको श्योर सर्टेन सक्सेस मिलेगी। मैं आज के आज ही डालूंगा वो वीडियो की पेपर ए में क्या कैसे करना है, पेपर ए को कैसे बनाना है। तो dear students, best of luck मेरी तरफ से, ठीक है, Chemistry by siddhant की तरफ से। आप इसके बाद जो है offer week स्टार्ट होगा फर्स्ट दिसंबर से सेवन दिसंबर तक, उसमें जो होगा हम लोगों की फ़ीस काफ़ी कम होगी। उस टाइम में आप एडमिशन लीजिए, जुड़िए हमसे और एक मौका दीजिए कि हम आपको कैसे आपके जो syllabus को कवर करते हैं। हमारी फैकल्टीज़ हैं, आप यूट्यूब पे हमारे वीडियो देख सकते हैं, अलग-अलग फैकल्टीज़ के सबकी वीडियोज़ पड़ी हुई हैं, ठीक है। जो कुछ कमी है उसको हम लोग इस साल इस, इस एक दो महीने में ही कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। डियर स्टूडेंट्स, जुड़िए हमसे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye.